तो my dear student, ये है 2023 और 24 के सेशन का पॉलिटिकल साइंस यानी rajniti shastra का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। यदि आपकी परीक्षा कल परसों लगी हुई है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि इसी वीडियो से लगभग लगभग प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसने वाले हैं। प्रूफ के साथ बात करेंगे, कोई हम फेक की बात नहीं करते, हम प्रूफ के साथ बात करते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। जो जो मैं प्रश्न बताने वाला हूं उनको तैयार कर लेते हैं तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता, और लगभग लगभग जो प्रश्न है उसी वीडियो से आएंगे। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और ये प्रूफ के तौर पर इसी वर्ष का मॉडल पेपर है, देख लीजिए, ठीक है। बीए बीएससी बीकॉम के जितने भी जिनका भी सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस है वो बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के हैं, ठीक है, तो उनके लिए महत्वपूर्ण है। और प्रश्न पत्र यानी कि क्वेश्चन पेपर का नाम है Indian national movement and constitution of India. पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है, आप सभी को मालूम है। सबसे पहले अति लघुत्तरीय आएंगे, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, इसी प्रकार आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। मेन हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बाकी आपको भी हम पूरी जानकारी दे रहे हैं, ठीक है। जितने भी प्रश्न इस मॉडल पेपर में दिए गए हैं इन सभी का उत्तर भी तैयार किया गया है, ठीक है। और इसके अलावा और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर तैयार किए गए हैं जो एग्जाम के नजरिए से महत्वपूर्ण है। पहले इन क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो इस मॉडल पेपर से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि भैया राजधर्म से आप क्या समझते हैं, राजधर्म की परिभाषा दीजिए, ठीक है। मैं आपको सिंपल से बता दूं, ये क्वेश्चन आप मत तैयार करिएगा, मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिलहाल क्वेश्चन पेपर इसी वर्ष 2024 में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। आपकी इच्छा तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी मेरी तो अकॉर्डिंग आप इसे इग्नोर कर दीजिए, क्योंकि ये प्रश्न इतना इंपॉर्टेंट नहीं आने वाला नहीं इस बार, ठीक है। मत्स्य न्याय ये भी कभी कदार ही फंसता है, हमेशा नहीं फंसता है, ठीक है। तो इसको भी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि आपके अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय या फिर दीर्घोत्तरीय में फंसेगा फंसेगा। धर्म की परिभाषा दीजिए, फिर धर्म को परिभाषित कीजिए, धर्म की अवधारणा बताइए। इस तरह के विभिन्न प्रकार के प्रश्न फंसेंगे जिनका उत्तर एक ही होता है, जिसको आपको तैयार कर लेना। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसको तुरंत सिलेक्ट कर लीजिए या फिर नोट कर लीजिए कहीं पर, ठीक है। अभी इन सभी का उत्तर भी हम आपको देने वाले हैं, ठीक है। ध्यान से सुनते रहिए वीडियो, ठीक है। इसका तुरंत का तुरंत नोट करिए क्वेश्चन, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नब्बे प्रतिशत आएगा ही आएगा, ठीक है। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट परीक्षा में आपके आएगा आएगा। हंड्रेड परसेंट नहीं, एक सौ एक परसेंट गारंटी आज ही लेकर दे रहा हूं, और काल परसों परीक्षा जब भी होगी देकर आइएगा और बताइएगा कि आया कि नहीं आया। गारंटी वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है कि मूल कर्तव्य से आप क्या समझते हैं, यानी कि आप लोग लिख सकते हैं कि मौलिक कर्तव्य, ठीक है। मूल कर्तव्य से आप क्या समझते हैं, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा आने वाला है, एक भी परीक्षा ऐसी छोटी नहीं जिसमें मूल मौलिक कर्तव्य और, ठीक है, मूल कर्तव्य ना आया हो, ठीक है क्वेश्चन। और मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य ये कॉमन क्वेश्चन होते हैं, हमेशा फंसते ही फंसते हैं, तो इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, इसको तुरंत नोट करिए, इसका भी उत्तर आपको भी मिल रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी गारंटी वाला है, कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो नब्बे प्रतिशत आएगा ही आएगा परीक्षा में प्रश्न, ठीक है।
केंद्र के बारे में आपको पढ़ लेना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट होती जो होती है और राज्य होता है यानी कि जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, यानी कि केंद्र और राज्य के बीच में जो संबंध है उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसके बारे में आप लोग तो बना बना के लिख सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात करें तो केंद्र सरकार में हमारी कौन सी सरकार है, भाजपा है, वहां पर कौन है मेन मुख्यमंत्री, वो प्रधानमंत्री जी कौन है, नरेंद्र मोदी जी हैं। और स्टेट में कौन से हैं, स्टेट जो भी आपका हो, जो आपके वहाँ के मुख्यमंत्री हो, जैसे कि उत्तर प्रदेश के श्री आदित्यनाथ योगी जी, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग इन दोनों में संबंध लिखेंगे। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही सिंपल, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, इसको भी नोट करिए, इसका भी उत्तर आपको भी मिल रहा है, ठीक है। पहले जान लीजिए कि कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए उसके बाद आपको लघु उत्तर देखने को मिलेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं, कुछ यूनिवर्सिटियों में अति लघु उत्तरीय में 10 क्वेश्चन आते हैं, कुछ में 5 आते हैं, तो ये अलग अलग यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, ठीक। क्वेश्चन पे आपको ज़्यादा फोकस करना है, ओके। चलिए अब आ जाएंगे हम लघु उत्तरीय में। लघु उत्तरीय में देख लेते हैं कौन कौन से आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि नीति शास्त्र की व्याख्या कीजिए, नीति शास्त्र तथा राजधर्म क्या में क्या संबंध है, यानी कि इन दोनों के बीच क्या रिलेशन है वो आपको बताना है। देखिए ये मतलब कि 50-50 वाला क्वेश्चन परीक्षा में आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता, मतलब कि कभी कदार आता, हमेशा नहीं फंसता, तो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, बाकी आपकी इच्छा तो इग्नोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन जो भी आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत होने जा रहा है, इससे रिलेटेड आपकी परीक्षा में प्रश्न जो है फंसेगा फंसेगा, तो ये गारंटी वाला क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में आपको लिखना है। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन कई सारे जो हैं हमारे देश में, ठीक है, शुरू किए गए थे, ठीक है, आंदोलन किए गए हैं। तो उन भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के जन्म और विकास की विवेचना कीजिए, यानी कि बहुत सारे आंदोलन हैं, उन आंदोलनों के बारे में आपको चर्चा करना है और लिखना है, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा फंसता है। भारतीय राष्ट्रीय बहुत सारे आंदोलन हैं उनसे जुड़ा, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि भैया भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रमुख राजनीतिक प्रवृत्तियां, यानी कि जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो होते हैं, ठीक है, या फिर मतलब कि हुए हैं जो हमारे देश की क्रांति के लिए, फिर हमारे देश की स्वतंत्रता कराने के लिए, ठीक है, हमारे देश को पूरी तरह जो विदेशी लोग थे या फिर अंग्रेज लोग थे उनको पूरी तरह से यहाँ पे हटाने के लिए जो हमारे देश में बहुत सारे भारतीय आंदोलन, राष्ट्रीय आंदोलन छेड़े गए हैं, बहुत सारे आंदोलन हुए हैं, ठीक है, उनके क्या प्रमुख विशेषताएं रही हैं, ठीक है, उनके बारे में आपको लिखना है। इस प्रश्न को भी तुरंत नोट करिए, ये भी very very top important top category का क्वेश्चन, आप जो समझिए 101% आने वाला क्वेश्चन है, इसको भी नोट करिए, ओके। अगला प्रश्न है कि भैया भारतीय संविधान के दर्शन की व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो ये भाई ये अलग अलग क्वेश्चन, इसको इग्नोर कर दीजिएगा। आप इतना तैयार करना है कि भारतीय संविधान के बारे में आपको तैयार कर लेना, भारतीय संविधान की प्रस्तावना आ सकता है, ठीक है, भारतीय संविधान की, ठीक है, विशेषताएं क्या क्या हैं, भारतीय संविधान के उद्देश्य क्या क्या हैं, ठीक है, इस प्रकार के प्रश्न पूछेंगे। तो भारतीय संविधान से जुड़े करीब करीब, ठीक है, 8 से 10 नंबर के प्रश्न परीक्षा में हमेशा फंसते हैं और कभी-कभी 10 से 12 भी आ जाते हैं, 15 नंबर के भी आ जाते हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन है कि भैया भारतीय संविधान में समानता के अधिकार की विवेचना तथा संदर्भित अनुच्छेदों के साथ कीजिए। मतलब कि भारतीय संविधान में जो समानता का अधिकार है उसके बारे में आपको लिखना है। कई बार परीक्षा में आ चुका तो ये भी नब्बे प्रतिशत उम्मीद है। देखिए डिट्टो ये आप लोग सोचे कि ऐसे ही सेम टू सेम आ जाएगा, तो कुछ क्वेश्चन होते हैं जो सेम टू सेम आते हैं, बाकी कुछ क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है, मतलब उनका वही रहता है, बस आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्वेश्चन को पढ़ने में, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन की बात करें तो ये क्वेश्चन आप, आपकी परीक्षा में आएगा, लेकिन जैसे है वैसे ही नहीं आएगा। उसमें क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि भारतीय संविधान के जो समानता का अधिकार है उसकी विशेषताएँ बताइए, भारतीय संविधान के समानता अधिकार से आप क्या समझते हैं। ऐसे घुमा फिरा के क्वेश्चन आएँगे तो आपको यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है। आप बीए में पहुँच गए हैं तो थोड़ा आप लोग माइंड का यूज करिए, ओके, ठीक है, महत्वपूर्ण है लेकिन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि भैया थोड़ा ब्लर दिख रहा होगा लेकिन हम आपको बता दे रहे हैं, भारतीय संविधान के मूल संरचना सिद्धांत की विवेचना कीजिए, ठीक है। कभी कदार ये भी क्वेश्चन आता है तो इसके बारे में भी आपको तैयार कर लेना, ठीक है, भारतीय संविधान के सिद्धांतों के बारे में, ओके, मूल संरचना जैसे हुई मतलब भारतीय संविधान की, उसके बारे में क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है जो कि हमेशा फंसता ही फंसता है, राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच संबंधों का परीक्षण कीजिए, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। या फिर आपको क्वेश्चन ऐसा देखने को मिल सकता है कि राज्यपाल के जो नियुक्त होती है वो कैसे होती है, राज्यपाल के कार्य क्या-क्या होते हैं, ठीक है, राज्यपाल के शक्तियाँ क्या-क्या होते हैं, राज्यपाल और मुख्यमंत्री में संबंध या फिर अंतर बताइए, ठीक है, ऐसे प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद अब हम आ जाएँगे मुख्यमंत्री क्वेश्चन की ओर। मुख्यमंत्री और राज्यपाल के राज्यपाल के बीच संबंध बताइए, दो नंबर क्वेश्चन हो सकता है कि मुख्यमंत्री के शक्तियाँ बताइए। नंबर तीन पे हो सकता है कि मुख्यमंत्री के कार्य बताइए, ठीक है, और नंबर चार पे हो सकता है कि मुख्यमंत्री, ठीक है, कि नियुक्त कैसे होती है और मुख्यमंत्री और केंद्र सरकार, मतलब कि जो हमारे राज्य सरकार केंद्र सरकार से जुड़ा क्वेश्चन हो सकता है। तो इस प्रकार के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जिनको आपको तैयार कर लेना, फंसेगा पक्का, ठीक है। उसके बाद आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय, जिनको बोलते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। अब इसमें देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। पूरी दिशा निर्देश हर यूनिवर्सिटियों में अलग अलग होती है, यहाँ पर आपको पढ़ लेना है, उसके बाद ही उत्तर देना है, ताकि आपको पता चले कि भैया हम कितने प्रश्नों का, भाई ये दिशा निर्देश यानी कि नोट में लिखा होता है कि भैया कितने प्रश्नों का उत्तर देना और कितने शब्दों में देना, उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे, ये लिखा रहता है जो यहाँ पर नोटिस यानी कि नोट दिया होता है उसमें, ठीक है, इसको आप जरूर पढ़ा करें, ओके। तो पहला प्रश्न है कि भैया किसका, दीर्घ उत्तरीय का, कि केंद्र राज्य संबंधों को इसके प्रकार सहित बताइए, यानी कि केंद्र और राज्य के संबंध को तो आपको बताना है, लेकिन उसके कुछ प्रकार होते हैं, उनका एग्जाम्पल यानी कि उदाहरण देते हुए आपको समझाना है, ठीक है। या आप जानते हैं कि भारत में केंद्र राज्य विधायी तथा प्रशासनिक संबंध पूरी तरह से केंद्र के पक्ष के उदाहरण के साथ इस कथन की परीक्षण कीजिए। तो ये क्वेश्चन इग्नोर करिए, आने वाला नहीं, बस इतना आएगा कि केंद्र और राज्य के बीच, ठीक है, जो इसके प्रकार हैं उनके बारे में, या फिर केंद्र और राज्य के बीच जो संबंध है इसके बारे में ऐसा प्रश्न फंसेगा, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। अगला भी क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है, ठीक है, क्या पॉपुलर है कि भारत के राष्ट्रपति की शक्तियाँ तथा कार्य बताइए, यानी कि जो हमारे देश के राष्ट्रपति होते हैं उनके पास पावर क्या क्या है, शक्तियाँ क्या क्या हैं, ये आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। उसके बाद राष्ट्रपति के भैया कार्य, भाई राष्ट्रपति जो होता है उसका काम क्या होता है, कार्य क्या होता है, वो आपको तैयार करना है, ठीक है। ये दोनों को देने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनको भी तुरंत नोट कर लीजिए, अभी इनका उत्तर भी मिल रहा आपको, ठीक है। पहले हम सेलेक्ट तो करा ले कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे, उसके बाद उत्तर की भी व्यवस्था आपने किया है, ओके। चलिए, और यहीं पर एक क्वेश्चन और बनता है, ध्यान से सुनेंगे, जैसे कि राष्ट्रपति है, सेम वैसे ही आपको उपराष्ट्रपति की जो शक्तियां हैं, कार्य है और इनकी जो नियुक्त है कैसे होती है वो तैयार कर लेना। और एक और मेन पॉइंट है कि भारत देश का प्रधानमंत्री जो होता है उसके पास पावर क्या क्या है, भारत का जो प्रधानमंत्री होता है उसके पास शक्तियां क्या क्या हैं, भारत का जो प्रधानमंत्री होता है उसके पास, ठीक है, उसका जो निर्वाह मतलब कि चिन्हित किया जाता है, एक प्रकार से बोल सकते हैं आप लोग, जिसको बोलते हैं आप लोग सिर्फ सिलेक्शन कैसे होता है, ठीक है, नियुक्ति कैसे होती है, ठीक है। और इस प्रकार के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, इनसे जुड़े आपको परीक्षा प्रश्न हंड्रेड परसेंट आते ही आते हैं। और अगला गारंटी वाला क्वेश्चन प्रस्तुत होने जा रहा है, जो कि एक भी परीक्षा ऐसी छूटी नहीं जिसमें प्रश्न ना आया हो, हमेशा फंसता है और आपकी भी परीक्षा में फंसेगा एक सौ एक परसेंट गारंटी के साथ। तुरंत नोट करिए, चाहे एक हज़ार एक सौ एक लिख दीजिए, चाहे एक सौ एक परसेंट लिख दीजिए, प्रश्न फंसेगा। ध्यान से सुनेंगे। क्वेश्चन आपको फंस सकता है कि भारत के निर्वाचन आयोग की भूमिका पर एक निबंध लिखिए, या फिर भारत के निर्वाचन आयोग, ठीक है, जो होती है उसकी क्या भूमिका होती है, ठीक है। भारत निर्वाचन आयोग यानी कि जो आपका इलेक्शन जितने भी मतलब कि मतदाता सूची या फिर इलेक्शन का मैनेजमेंट, ठीक है, चुनाव किसी पार्टी को, ठीक है, मतलब कि दल में मतलब किसी पार्टी को जो चुनाव चिन्ह होते हैं उसको जो देने का कार्य होता है, ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चन फंसेंगे, जो कि भैया निर्वाचन आयोग का ही सब कार्य कार्य मतलब कि कुल मिला के जो इलेक्शन होता है, जो वोटिंग होती है, ठीक है, जो चुनाव होते हैं, उनका जो पूरा का पूरा मैनेजमेंट का काम है वो भारत के निर्वाचन आयोग का होता है। कान खोल के सुन लीजिए, और ये प्रश्न गारंटी वाला है, फंसेगा ही फंसेगा, तुरंत नोट कर लीजिए। चाहे वो क्वेश्चन आ जाए कि भारत के निर्वाचन आयोग की भूमिका पर निबंध लिखिए, या फिर भारत के निर्वाचन आयोग की क्या भूमिका है, या फिर इसकी विशेषताएं बताइए, या फिर भारत निर्वाचन आयोग के कार्य बताइए, ठीक है, या फिर इसके बारे में टिप्पणी लिखने के लिए आ जाए तो आपको पक्का तैयार कर ही कर लेना है, फंसेगा पक्का। ध्यान से सुन लीजिए, बाद में मत बोलिएगा कि सर बताया नहीं। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के गठन तथा उसके कार्य की व्याख्या भारतीय संविधान के संदर्भित अनुच्छेदों के साथ कीजिए, ठीक है। तो सेम टू सेम क्वेश्चन नहीं आएगा, इस बात को हम तुरंत लिख के दे रहे हैं, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय फिर जुड़ा आएगा, इस बात को ध्यान सुनेंगे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। पहला तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि भारतीय सर्वोच्च न्यायालय का गठन कैसे होता है और सर्वोच्च न्यायालय के कार्य क्या क्या होते हैं, ठीक है, उनके बारे में आपको लिखना है। सर्वोच्च न्यायालय का मतलब समझ रहे हैं आप लोग, सुप्रीम कोर्ट जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो सर्वोच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश होता है यानी कि जो जज होता है, अगर आपको बनना है तो उसके लिए क्या क्या आप लोगों के पास योग्यताएं होनी चाहिए, ऐसा प्रश्न आ सकता है, ठीक है। और उच्च न्यायालय के गठन और कार्य आ सकता है, ठीक है। और अगला प्रश्न जो आपको देखने को मिल सकता है वो आ सकता है किससे, उच्च न्यायालय पे, जिसको हाई कोर्ट बोलते हैं। तो हाई कोर्ट का न्यायाधीश यानी कि जज बनने के लिए आपके पास क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए वो आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, उसका भी उत्तर भी मिल रहा है, ठीक है। और हाई कोर्ट यानी कि जो मतलब कि उच्च न्यायालय होता, अगर उसके जो गठन के बारे में और उसके कार्य के बारे में ये आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। ये सब टॉप लेवल के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है और वांटेड वाले क्वेश्चन जो कि हमेशा फंसते ही फंसते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप तैयार करेंगे। तो ध्यान से पहले सुन लीजिए, इस मॉडल पेपर में जो जो मैंने आपको क्वेश्चन बताया है उन सभी का उत्तर आपको तैयार कर लेना है। अब उन सब का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, चलिए हम आपको वो भी बता दे रहे हैं। तो चलिए बिना देरी के मेन मुद्दे पे आते हैं हम लोग। और एक और बात ध्यान से सुन लीजिए पहले आप लोग, उस मॉडल पेपर में जो जो क्वेश्चन दिए गए उनका उत्तर आपको ये पीडीएफ जो हम आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने जा रही है, देखिए देख लीजिए ये पीडीएफ है, ठीक है। इसी में उन सभी प्रश्नों का उत्तर लगभग लगभग मिल जाएगा। नब्बे प्रतिशत प्रश्नों का उत्तर मतलब कि ज़्यादातर प्रश्नों का उत्तर मॉडल पेपर के इसमें मिल जाएगा, ठीक है। जो नहीं मिलेगा उसको आपको इंटरनेट पर सर्च कर लेना, दो एक दो तीन क्वेश्चन होंगे जिनका नहीं मिलेगा, सबका बाकी मिल जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा इस पीडीएफ में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं इनको भी आपको तैयार करना है, ठीक है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं इस पीडीएफ में, तो इस पीडीएफ में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं उनको आपको जरूर तैयार कर लेना है, क्योंकि ये उनके मतलब कि सारे के सारे मतलब कि वही प्रश्न तो आएंगे नहीं जो मॉडल पेपर में, उसके अलावा कुछ क्वेश्चन जो अलग से भी आएंगे, ठीक है। वो जो अलग से आएंगे वो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किया है, क्वेश्चन एंड उसके आंसर के साथ, ठीक है। और आप ज़्यादा डिटेल में तैयारी करना चाह रहे हैं तो आप हमारी अभी हमने कल ही महासंग्राम वीडियो अपलोड की है पॉलिटिकल साइंस राजनीति के शास्त्र की, तो आपके अपने ही चैनल success2u पे जाके, ठीक है, कि मतलब success2u चैनल पे जाके, ठीक है, आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं जहाँ पर लोगो है, ठीक है, YouTube चैनल का, उस पर क्लिक करके, ठीक है, एस टू यू लिखा होगा, ठीक है, क्या लिखा होगा, एस टू यू, इस पर क्लिक करके थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आपको लिखा रहेगा बड़ा बड़ा कि बी ए फर्स्ट सेमेस्टर या प्रथम सेमेस्टर 2024 पॉलिटिकल साइंस महासंग्राम या फिर महामैराथन क्लास, उसको देख लीजिएगा, ठीक है, आपको कोई भी परीक्षा में फेल नहीं कर सकता। बाकी ये जो पीडीएफ है और प्लस मॉडल पेपर है, इसको हम Telegram और व्हाट्सएप पे दोनों पे अटैच कर देंगे, तो वहाँ से डाउनलोड करके आप अपनी एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा। कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछें, और जब पेपर हो जाइएगा तो आप अपने मानवता के हिसाब से, जिम्मेदारी के अनुसार से क्वेश्चन पेपर हमें व्हाट्सएप पे सेंड कर दीजिएगा, ठीक है। और ऑल द बेस्ट, जय हिंद।